भाइज और दो निम गजिंग बात eleven तु मैनगे घ्री और जाहिए उसमें मनाने वाले हैं त्रेडिशनल तिन्दे जो चलते रहते हैं यह अगि कि तोगैश इसमें डलने वाली सामगरिया और देख सकते हैं यह पर यह पर आप यहां दो नीमबू, यहां पर एक टमाटर, मतलब कुछ पीसेज ओफ हरी मेर्च और यहां हरा धनिया और यह लैस्टन तो फिर चलते रहते हैं वीडियो के आगे सबसे पहले हम दो बड़े चमच तेल डालेंगे जो की आदा किलो टिंडे के लिए हैं तो गैजब अप दिक्सते हैं, ओइल को यहां पर धीमी आज पर पका आरहे हैं ऑब गैजब आप पर तेल गरम ओचुका है, अब हम इसके अंदर फाफ टी स्पून जीरा डालेंगे अब गैजब आप गैजब आप ती स्पून हींग डालेंगे अब हम हाफ कटा हुआ ओणियनु डालेंगे अब ऊसके नदर कटी वी लस्न और हरी मेस्ठ डालेंगे अब गैज हम इसके अंदर हाफ केजी टिंडे डालेंगे अब गैज अब हम इसे अच्छे से मैश कर लेंगे अब गैज हम इसके अंदर हाफ टी स्पून हल्दी डालेंगे अब गैज हम इसके अंदर एक चमस लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे अब गैज हम इसके नहीं थोड़ी सी राई डालेंगे अब गैज इसके अंदर हम हाफ बड़ा चमच धनिया पाउंडर डालेंगे अब गैज इसके अंदर हम हाफ हाफ चमच हम चुह डालेंगे अब गैज इसके अंदर हम एक चमच खड़ी सौप डालेंगे औरफ हम स्वाध अनुसार नमक डालेंगे अब गैजज इसके अंदर हम बड़ा कटा हुआ टमाटर डालेंगे अब गैज इसके अंदर थोड़ा आदा कप पानी डालेंगे अब गैज हम इसको धीमियाच पे पकने के लिए ढखने के रख देंगे 15 मिनट बाद हमारी सबजी पूरी पकड तैयार है गैज अब हम इसमें दो नीमों का रस डालेंगे अब हम गैज हरा धनिया पत्ती से गानिश करेंगे तो गैज अब हमारे मसालेदार रसेदार ट्रैडिशनल टिंडा बन कर तैयार है ऐसी वीडियो के लिए सब्सक्राइब करिए मिस्टर शैड़ हैकर को